चलिए देखते हैं धारावी साइड चाwl। और यहाँ पर तरह तरह के लोग रहते हैं। You can see both side. और गली अब देख सकते हैं किस तरह से है, बहुत तरह तरह की गली यहाँ पर पाई जाती है। कुछ कुछ गली इतनी पतली होती है कि आपको जाने में भी अंधेरी लगेगी और समय को मालूम नहीं चल पाएगा कि टाइम कितनी हुई है। ये आप देख सकते हैं किस तरह से बाहर में डब्बे गैलन आदि रखे जाते हैं ताकि किसी तरह से असुविधा ना हो पानी की, और पानी भर के रखे जाते हैं। पानी दो टाइम खुलती है, कभी-कभी पानी चलती रहती है। और ये देख सकते हैं चौल बहुत ही कोई कोई चौल इतनी अच्छी से सजाई जाती है, बहुत अच्छी तरह से सजाई जाती है मार, मार्बल और टाइल्स के साथ। देखकर बिल्कुल खुशी और बहुत ही अच्छी फील होती है। You can see ये आप डब्बे वगैरह गैलन वगैरह देख सकते हो। बच्चे देख सकते हो किस तरह से खेल रहे हैं और काफ़ी अच्छी यहाँ पर स्कूल भी है, बच्चे भी पढ़ने लिखने में काफ़ी अच्छी सुविधा होती है यहाँ पर। और बहुत ऐसे लोग हैं कि चौल के अंदर ही अपने बहुत सारी ऐसी छोटी बड़ी काम करते हैं, जैसे कि पापड़ बनाना, मोमबत्ती बनाना, अगरबत्ती बनाना और जीन्स में बटन लगाना, तरह तरह के कपड़े यहाँ पर और तरह तरह के काम यहाँ पर लोग करते हैं और अपना जीवन यहाँ पर बिल्कुल खुशीपूर्वक चलाते हैं। You can see इस तरह देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया। और चलिए आगे की ओर चलता हूँ, देखता हूँ कि क्या किस तरह से है। ये गली आप देख सकते हैं, ये जीने आप देख रहे हैं, जीने के ऊपर भी फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर होती है। और बहुत ऐसे लोग यहाँ पर बेचने के लिए देख सकते हैं किस तरह से तरह तरह की चीज़ें यहाँ पर बेचने के लिए आते हैं। ये बच्चे लोग देख सकते हैं किस तरह से खेल रहे हैं और कपड़े भी बाहर में पीछे धोने के लिए रखे जाते हैं। और बहुत ऐसे सारी चीज़ें, बहुत कुछ ऐसी चीज़ें होती है, सामान होती है जो कि बाहर में रखी जाती है, क्योंकि चौल की जो साइज होती है काफ़ी छोटी होती है, रखने में काफ़ी असुविधा होती है, जिसके कारण बहुत से ऐसी सारी चीज़ें होती है बाहर में रखी जाती है ताकि अंदर में रहने के लिए किसी तरह से असुविधा ना हो, प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। You can see both side the lot of the people live in this chawl and many people have own chawl and some people have the rental chawl. You can see and very nice, very amazing place, Dharavi side chawl. People come from far to see Dharavi side chawl. And Dharavi, Dharavi also the very biggest and slum area. People also do the very different work. Okay, take care. Thank you my dear friends.